हेलो व्यूअर्स, एक बार फिर से बहुत स्वागत है PS village India TV channel पर। देखिए मेरे सामने ये मेरे माताजी आज आप लोगों को एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी के बारे में बताएंगी। वो है जैकफ्रूट का अप्पम, और बंगाली में जैकफ्रूट मतलब kathaler pitha, काठाल जैकफ्रूट जो कि एक इंडिया में हर जगह पे लगभग मिल जाता है और काफ़ी न्यूट्रिशियस है, बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, बहुत ही ज़्यादा प्योरेस्ट फॉर्म में मिलता है जैकफ्रूट। उसमें ना ही कोई पेस्टिसाइड्स होता है, ना ही कोई फर्टिलाइज़र होता है। अगर आप स्पेशली गर्मियों के सीज़न में जैकफ्रूट खाएंगे तो हो सकता है दो महीने में अगर आप दुबले पतले हो तो आप एकदम देखने में काफ़ी हेल्दी अट्रैक्टिव हो जाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज मैं दिखाऊंगा कैसे माताजी जैकफ्रूट से अप्पम और मतलब मोमो टाइप के जो पीठा हम बोलते हैं बंगाली में, वो कैसे बनाते हैं। तो पहले जैकफ्रूट को आपको उसको बीच में से तोड़ना पड़ेगा, उसके अंदर जो मटेरियल से उसको निकालना पड़ेगा। और जैकफ्रूट के अंदर गम टाइप का होता है, जो गम आपके हाथ को ख़राब कर सकता है। उससे बचने के लिए आपको मस्टर्ड ऑयल से हाथ को पहले वो करना पड़ेगा। ये मस्टर्ड ऑयल है, मस्टर्ड उसको आपको हाथ में अच्छे से लगा लेना है ताकि आपको जैकफ्रूट का अंदर का जो गम है वो आपको हाथ को कोई नुकसान ना पहुंचाए। हाँ, इस तरह से थोड़ा सा सरसों का तेल लेके आप अपने हाथों में अच्छे से मरोड़ लीजिए इसको। फिर हम जैकफ्रूट को तोड़ेंगे। ये देखिए जैकफ्रूट, आ, इसका स्मेल जो है ना एकदम दिल को दीवाना कर देता है। काफ़ी अच्छा स्मेल आ रहा है। देखिए इसके अंदर इस तरह का कुछ होगा। हम लोग इसको जैकफ्रूट के कुश बोलते हैं बंगाली में, हिंदी में दाना बोलते होंगे। इसको आपको निकाल के एक यहाँ पे रख लेना है, अलग से एक बाउल में इसको रख लेना है। इसके अंदर देखिए एकदम पीला पीला, देखते ही जो है ना बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। आप लोग अगर जैकफ्रूट कभी, जो लोग मैक्सिमम लोग तो जैकफ्रूट खाए होंगे, जो लोग नहीं खाए होंगे तो कभी प्लीज़ जैकफ्रूट दुकान में जहीं पे भी सेल होता होगा तो वहाँ से लेके उसको तोड़े के उसका स्मेल और उसका खा के देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ऐसे तोड़ते हैं। इसके अंदर जो ये पीला पीला सा टाइप का चीज़ है, यही चीज़ आपको निकालना है और बाकी कुछ नहीं निकालना है। और उसको एक अलग से बाउल में रखना है इस तरह से। दोस्तों एक और ज़रूरी चीज़ देखिए, ये माताजी ने निकाल के रखा है, ये इसका जो हम लोग दिखाए थे पीला वाला पोर्शन, इस पीला वाले पोर्शन के अंदर उसका सीड होता है, जैकफ्रूट का सीड। ये इतना न्यूट्रिशियस है ना, उसका पाउडर आप गूगल करके सर्च करके भी देख सकते हो। जैकफ्रूट का आपको पाउडर मिलेगा जो डायबिटिक पेशेंट के लिए अच्छा है। और इस, वैसे भी आप उसको बॉयल करके उसको फ्राई करके भी खा सकते हो। इसके बहुत सारे मेडिसिनल क्वालिटी भी है। एक तरह का ये औषधि है, आयुर्वेदिक औषधि जैकफ्रूट। उसका जो ये पीला पीला पोर्शन है, जो उसका अंदर का है, ये भी आप खा सकते हो। और उसका दाना उसको आप ऐसे निकाल के ड्राई करके धूप में सुखा के साफ करके एक एयर टाइट कंटेनर में सैंड ऊपर से दे के उसको प्रिजर्व करके रख सकते हो और तीन चार महीना प्रिजर्व करके भी आप खा सकते हो। ये jackfruit का दाना बहुत ही गुणकारी है, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। आप देख लेना रिसर्च करके, इसको भी आप स्टोर करके रख सकते हो। तो मेरे ये खुद मेरे घर के हमारे जो गांव में jackfruit का बहुत सारे ट्री है, उसमें से पिताजी ने ये कल तोड़ के लाया था jackfruit, एकदम पेड़ में पका हुआ jackfruit है, कितना अच्छा है देखो।
like করে না।
दोस्तों ये मम्मी ने निकाल लिया है कटहल का सारा दाना साफ करके इधर रख दिया और इस बाउल में जिस हिस्से का हम लोग बनाएंगे रेसिपी वो निकाल के अलग कर दिया है, कुश को अलग करके रखा हुआ है। तो <laughs> मम्मी ने गर्मी में बैठ के मेरे खातिर ये सारा काम कर रही है, तो मम्मी कुछ कहना चाहती है। हाँ मम्मी बताओ, बोलो बोलो।
like করবেন, subscribe করবেন, comment করে বলবেন কেমন হয়েছে।
ভিডিওটা,
ভিডিওটা কেমন হয়েছে।
ओके धन्यवाद।
হুম।
अभी jackfruit हम लोग उसका जूस आउट कर रहे हैं। ये जो हमने jackfruit के दाना निकाले थे jackfruit के अंदर से, इस दाने को, ये सारे जो पीला पीला पार्ट है उसको एक छन्नी के ऊपर ले लेना है और जिस तरह से मम्मी जी इसको मसल मसल के उसका जूस निकाल रही है, नीचे जूस जमा हो रहा है, नीचे ये देखिए इसका जूस नीचे इकट्ठा हो रहा है। इसी जूस के सहारे हम लोग उसका मोमो पीठा और यानी अप्पम बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लेना है jackfruit से। ये जूस काफ़ी न्यूट्रिशियस है, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि मैंने खुद अपने ऊपर आजमा के देखा है। जैसे ही ये होता है जून जुलाई, मई जून जुलाई, तीन महीना jackfruit बहुत फलता है हमारे इलाके में। तो ये तीन महीना मैं जब स्कूल में था इलेवन ट्वेल्व में, तो जिम करता था मैं। उस टाइम पे डाइट का खर्चा उठाने लायक पैसा होता नहीं था। तो मेरे जिम इंस्ट्रक्टर बोलता था कि तुम्हारे गांव में तो बहुत jackfruit है, तुम जिम करने के बाद jackfruit खाना। तो मैं जिम करके आके अपने पेड़ से तोड़ के jackfruit खा लेता था। तो तीन महीने में आप लोग बिलीव नहीं करोगे, बहुत ज़्यादा वेट गेन किया मैंने और अपना अच्छा खासा बॉडी बनाया था मैं उस ज़माने में, आज से पंद्रह बीस साल पहले। सिर्फ jackfruit था मेरा डाइट। तो आप समझ सकते हो jackfruit कितना न्यूट्रिशियस है। दोस्तों ये हमारा इंग्रेडिएंट्स रेडी है। अभी हम jackfruit का पीठा बनाएंगे, jackfruit का अप्पम। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा, ये जो है ये चावल का डस्ट है, राइस डस्ट, इसको हम चावल का बेसन भी कह सकते हैं। और ये सूजी है सेमोलिना, और यहाँ पे है गुड़, और ये है jackfruit का जूस। तो अभी मम्मी का जो रेशियो है वो तीन कप आपका होना चाहिए चावल का डस्ट, तीन कप चावल का डस्ट। ये आपको तीन कप चावल का डस्ट ले लेना है।
तीन कप, इस छोटे साइज़ का कप में तीन कप चावल का डस्ट होगा। और सेमोलिना मतलब सूजी एक कप, पूरा एक कप सूजी होगा। और सॉल्ट आपके टेस्ट के हिसाब से एक टेबलस्पून या जितना आप लोग लेना चाहते हैं आपके हिसाब से सॉल्ट। ये हमारा इंग्रेडिएंट्स हम एक साथ उसको मिक्स कर लेंगे। और ये गुड़, आधा कप गुड़, या आप अगर थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो एक कप टाइप का गुड़। हमारे जो इंग्रेडिएंट्स है, चावल का डस्ट, सूजी, नमक, उसके साथ गुड़ को हम अच्छे से हाथ हाथ से स्मैश कर लेंगे। और ये जो हमारा जैक फ्रूट का जूस हमने जो एक्सट्रैक्ट करके रखा है, ये जैक फ्रूट का जूस भी हम तीन कप इस सारे पाउडर के साथ उसको मिक्स कर लेंगे, तो फिर हमारा बैटर बन जाएगा। ये हमने गुड़ को डस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया हाथ से। अब उसमें हम लोग जैक फ्रूट का जूस डालेंगे। तीन कप जैक फ्रूट का जूस भी इसमें डालेंगे। ये डिश आप लोग घर पे बना सकते हो। इसको बनाने के लिए ज़्यादा कुछ एक्सपेंसेस की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही इजीली बन जाएगा। जैक फ्रूट आपको मार्केट में मिल जाएगा आसानी से, उसको एक्सट्रैक्ट करके उसका जूस निकालना है। और इसके बाद चावल का डस्ट भी इतना कुछ महंगा नहीं है। और सेमोलिना, नमक और गुड़, ये सारे आइटम्स को आपको हाथ से मिक्स कर लेना है। आपको एक बैटर बना लेना है। बैटर का थिकनेस ज़्यादा हल्का भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। देखिए जो मम्मी जी हाथ से उसको स्मैश करके हाथ से अच्छे से मिक्सअप कर रही है, तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा और जूस इसमें डालना पड़ेगा, ज़्यादा टाइट हो गया होगा। क्यों मम्मी, थोड़ा सा और जूस डालना है क्या?
হুম।
तो और जूस थोड़ा सा डालो उसको। ये आप लोग जब बनाएंगे तो आप अंदाजे से कर सकते हो, लेकिन जो रेशियो है कि आपका चावल का दाना, चावल का डस्ट तीन कप, सेमोलिना एक कप, या थोड़ा सा एक कप से ज़्यादा भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तीन से साढ़े तीन या चार कप जितना में आपका थिकनेस कि आप जब उसको ऑयल में छोड़ेंगे तो उस टाइम पे ये पीठा बनने लायक थिकनेस होना चाहिए। ज़्यादा टाइट होगा तो नहीं आप उसको तेल में छोड़ सकते हैं। तो देख लीजिए, मैं आपको दिखाऊंगा कि कितना उसका एक्यूरेट थिकनेस होना चाहिए।
ये दोस्तों थिकनेस थोड़ा उसको ज़्यादा गाढ़ा हो गया, उसको थोड़ा हल्का करने के लिए मम्मी अलग से एक कप पानी उसमें ऐड कर रही है। इससे क्या है, हमारा जो बैटर है ये थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, हल्का हो जाएगा, तब हमें तेल में इसको छोड़ने के लिए आसानी होगा और हमारा पीठा जो मोमो हमारा बनेगा जैकफ्रूट का, वो भी अच्छा बनेगा। हाँ देखिए अभी जो हमारा बैटर है ये ज़्यादा थिक भी नहीं है, ज़्यादा लाइट भी नहीं है, एकदम ग्लू मतलब स्टिकी स्टिकी सा ऐसा हो गया है, ताकि आसानी से आप उसको कप में लेके तेल में छोड़ सकते हो। और ये सारे चीज़ मिक्सअप करने के बाद ना एक अच्छा सा खुशबू आ रहा है, एकदम जैकफ्रूट का, गुड़ का और सेमोलिना का बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। तो मुझे लगता है जो पीठा बनेगा तो खाने में बहुत ही बहुत ही लजीज होगा। दोस्तों ये देखिए हमारा बैटर रेडी है। बैटर रेडी होने के बाद कुछ इस तरह का होगा। उसको एक बार उठा के नीचे गिराने से आराम से इस तरह से, ना ज़्यादा स्टिकी होगा, ना ज़्यादा टाइट होगा, ना ज़्यादा लूज होगा, इस तरह का होना चाहिए आपका बैटर। तो मतलब ये अभी तेल में फ्राई करने के लिए रेडी है। तो चलिए चलते हैं स्टोव पे, वहाँ पे हम लोग उसको बनाएंगे तेल में फ्राई करके। ये हमारा कालू आज बहुत खुश लग रहा है। और कालू क्या कर रहे हो? हम्म, धूप में तुम कहाँ घूमते हो, प्यास नहीं लगती है? चलो ठीक है ठीक है, बस अब ज्यादा और नहीं। कालू भी आज मोमो की खुशबू से खींचा चला आया। चलो ये हमारा जो बैटर रेडी है। अभी कढ़ाई में तेल ऑलरेडी गर्म था, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए तेल, नहीं तो जल जाएगा। मीडियम आंच पे जैसे तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम उसमें बैटर को छोड़ेंगे। देखिए इस तरह से तेल से बबल्स बबल्स निकलते रहेंगे। ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना तेल। और फ्लेम जो है हमेशा मीडियम पे रखना है। तो ये जैकफ्रूट का जो डिश आज हम लोग आप लोगों को बना के दिखाया, ये जैकफ्रूट सही में बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। आप गूगल में सर्च कर लेना उसका बेनिफिट्स। ये जो आपका स्किन में रिंकल्स आते हैं एज के साथ साथ, रिंकल्स को रेसिस्ट करता है। आप अगर जैकफ्रूट का बीज का पाउडर बना के दूध के साथ पियेंगे तो आपका जो जवानी है वो लंबा समय तक बरकरार रहेगा। फिर आपके पेट में अगर कुछ इंडाइजेशन का प्रॉब्लम है उसके लिए भी ये जैकफ्रूट काफ़ी हेल्पफुल है। और साथ ही साथ मसल बिल्डिंग के लिए भी जैकफ्रूट बहुत अच्छा इफेक्टिव है। तो जैकफ्रूट का जितने भी गुण हैं वो बता के समझाया नहीं जा सके, बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। तो आप घर पे इस तरह से डिशेस बना के खा सकते हो। हालांकि जो हम लोगों ने रिफाइंड ऑयल में इसको फ्राई कर रहे हैं तो ज़्यादा <laughs> ऑयली फूड खाना भी सही नहीं है, लेकिन कभी कभार तो चल जाता है। तो अभी गर्मी के मौसम में ये जो कटहल का डिश है तो मुझे लगता है कि लोगों को खाना चाहिए।
आप वैसे भी जूस खा सकते हो, जूस निकाल के ऐसा नहीं कि आपको इसका अप्पम पीठा ही बनाना है। अब जूस के साथ जो मुरमुरा होता है उसको ऐड करके जूस फ्रीज में रख के ठंडा ठंडा जूस के साथ मुरमुरा ऐड करके भी आप लोग खा सकते हो, वो भी काफ़ी हेल्दी है। ऐसा नहीं कि आपको ऑयल में फ्राई करके खाना चाहिए, तो इसलिए आप किसी भी फॉर्म में खा सकते हो, या खाली jackfruit का पीला वाला हिस्सा भी आप लोग खा सकते हो, वो भी बहुत अच्छा है। तो बस अगर आपको कुछ स्पेशल करना है तो आप ये डिश बना सकते हो। तो देखिए तेल थोड़ा सा डाला हुआ है, शैलो फ्राई आपको करना है, उसमें डीप मतलब डीप फ्राई करना है उसको। इसमें इस तरह से फ्राई होने के जैसे आप इसमें तेल में डालेंगे तो लगभग आधा एक मिनट में इसका कलर जो है थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाएगा। फिर एक मिनट में इसको थोड़ा सा पलट देना है। हाँ, इसका ऊपर का हिस्सा भी पक गया। अब नीचे का हिस्सा पकने के बाद उसको अलग से अलग से बर्तन में रख देंगे और हम लोग उसका मज़ा लेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और जुड़े रहिए इस चैनल के साथ। अगर आप नए हैं तो please subscribe कर लेना, like करना, comment करके बताना। मम्मी जी को भी <laughs> गर्मी में बहुत मेहनत करके मेरे लिए ये बना रही है। तो आप लोग अगर ऐसे ही like करेंगे, subscribe करेंगे चैनल को तो हम लोगों को भी मोटिवेशन मिलेगा, इंस्पिरेशन मिलेगा। जैसे फ्यूचर में इस तरह से हम लोग, वैसे हम लोग को देख ही रहे हो सेटअप इतना खास नहीं है, वीआईपी टाइप के खाना नहीं बनाते हैं। गांव देहात में हम लोग जो मिडिल क्लास फैमिली में जो बनता है वही है, कोई स्पेशल कुछ नहीं है। तो आप लोग मोटिवेट करेंगे तो फिर आगे धीरे धीरे हम लोग और ऐसे ही दिखाते रहेंगे। तो चलिए धन्यवाद, thank you और बस।